धर्ती पर ऐसे कई खूबसूरत जगे मौजूद हैं जहां घूमना हर किसी को बेहत पसंद है लेकिन आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां जाना जिन्दिकी का सबसे बुरा अनभव साबित होगा तो आईए जानते हैं दुनिया की सबसे दुश्वार जगों के बारे में जहां जाने की गलती आप नहीं कर सकते दुनिया की सबसे ठंडी जगे एंटार्टिका एंटार्टिका को दुनिया की सबसे सर्द जगे माना जाता है जहां मानव जीवन दुश्वार है यहां साल भर लिए तूफान चलते रहते हैं अंटार्टिका में जमी बर्फ की ओसत मोटाई 1.6 किलोमीटर है सर्दी के मौसम में यहां एक रात का तापमान शून से माइनस 92 डिग्री दर्च किया गया था लेकिन ग्रीन हाउस गैसों के बढ़ते उत्सरजन और ग्लोबल वामिंग के कारण इस इलागे की बर्फ तेजी से पिघल रही है जो मानव जाती के लिए सबसे बड़ा खत्रा है अमारिका में डेथ वैली को दुनिया में मौत की घाटी के नाम से जाना जाता है डेथ वैली नाम का ये रेगिस्तान दुनिया की सबसे गर्म जगे है 10 जुलाई 1913 को मौत की इस घाटी का उच्चतम तापमान 56.7 डिग्री मापा गया था यहां का तापमान इतना गर्म है कि कुछ ही मिनिटों में इंसान की मौत हो जाए जिस तापमान में इंसान का जीवित रहना मुश्किल है वहां जीव जंक्तियों की कल्पना करना भी नामुम्किन है डिथ वैली दुनिया की सबसे गर्म जगे होने के साथ साथ काफी रह समय भी है मौन टेवरेस्ट दुनिया का सबसे उचा पहाड है जो हिमाले समेत नेपाल और चाइना के बीच अंतराश्ट्य सीमा पर मौजूद है माउंट एवरिस्ट की उचाई 8,848 मीटर है पहले ये परवत XV नाम से जाना जाता था वही नेपाल के स्थानिय लोग इसे सागर माथा के नाम से पुकारते हैं 29 में 1953 को न्यूजिलेंड के एंडमंड हिलेरी ने और नैपाल के शेरपा तेंजिंग ने पहली बार इस पर फत्य हासिल की थी इस जगे पर बरफीले तूफान और तेज हवाओं का खत्रा बना रहता है जिसकी वज़े से कई ट्रैकर्स अपनी जान गवा देते हैं दुनिया की सबसे गहरी जगे चैलेंजर डीप प्रिथवी पर मौझूद महासागरों में चैलेंजर डीप पानी के भीतर सबसे गहरा स्थान है देखा जाये तो इसकी अधिक्तम गहराई आज तक मापी नहीं जा सकी है प्रशान्त महासागर के मरियाना ट्रेंच के नीचे मौझूद चैलेंजर डीप की नियूनितम गहराई 11 किलोमीटर है इस गहराई तक पहुँचने में अब तक सिर्फ तीन लोग सफल हो पाए हैं इस गहराई में जा पाना हर किसी के बस की बात नहीं लेकिन अबदार और टाइडेडिक फिल्म के निर्देशक जेम्स कैमरून साल 2012 में इस गहराई में जा चुके हैं इतनी गहराई में जाना किसी भी वेक्ति के लिए बेहत खतरनाक हो सकता है दुनिया की सबसे सूखी जगह अटाकामा मरूस्थल यानी अटाकामा डेजर्ट चिली में मौजूद अटाकामा रेगिस्तान को मौसम वैग्यानिकों ने दुनिया की सबसे सूखी जगह करार दिया है आटाकामा मरुस्थल में कुछ ऐसी जगें भी मौजूद हैं जहां आज तक बारिश की एक बूंद भी नहीं गिरी इस सुखी जगे की कलपना कर पाना भी बेहत मुश्किल है ये शुश्क मरुस्थल एंडीज परवतमाला से लेकर प्रशांत तट पर लगभग एक किलोमीटर के दाइरे में फैला हुआ है आटाकामा मरुस्थल में एक दिन बितापाना भी नामुम्किन है दुनिया की सबसे गीले जगे मौसिन राम धर्ती पर सबसे नमी या गीली जगे कौन सी है इसका जवाब हर कोई नहीं दे सकता आपको ये जानकर हैरानी होगी कि भारत के मेगाले में स्थित मौसिन राम गाव को दुनिया की सबसे गीली जगे माना जाता है इस जगे को बादलों के बसेरे वाला गाव भी कहा जाता है मौसिन राम गाव में साल भर औसतन 11.871 मिली मीटर बारिश होती है इतने पानी में ब्राजिल में मौझूद जीजस क्रैस्ट की 30 मीटर उची मूर्ती घुटनों तक डूब जाएगी इस बाद से अंदाजा लगाया जा सकता है कि मौसिन राम में जीवन व्यतीत करना कितना मुश्किल है जादा बारिश होने की वज़े से यहां खेती करपाना संभव नहीं जिसकी वज़े से यहां के लोगों को खादे समस्याएं जहीली परती है दुनिया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या शांगाई वैसे तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश चीन है लेकिन इस देश में शंगाई एक मात्र ऐसा शहर है जहां सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं इस शहर की जनसंख्या धाई करोड से जादा है जबकि अफरीकी देश अंगोला की कुल अबादी धाई करोड है इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि शंगाई को दुनिया की सबसे दुश्वार जगे क्यों कहा जाता है यहां बाजार, सडके, मौल और इमारतों समेथ हर जगे लोगों की भारी भीड दिखाई देती है यह नाजारा बिलकुल वैसा होता है जैसे आप किसी मेले में आ गए हो इस आपार जनसंख्या का खामियाजा पर्यावरन और खुद इनसान को भुगतना पड़ रहा है दुनिया की सबसे बड़ी परिटक जील लेक टीटी काका पेरू और बुलीविया सीमा परस्थित टीटी काका लेक दुनिया की सबसे बड़ी परिटक जील है इंका भाशा में टीटी काका का मतलब है प्यूमा चट्टाने ये जील नाव परिवहन वाली दुनिया की सबसे उंची जील है लेकिन इसमें नाव का लुट्फ उठा पाना उतना आसान नहीं है इस जील में मीठे और खारे पानी के मिलने की वज़े से नाव चलाना मुश्किल होता है पानी में नाव पलटने का डर हमेशा बना रहता है आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक और शेर करें साथी चैनल को भी सब्सक्राइब करें